तो दोस्तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ टोप 5 स्मार्टफोन जो की 10,000 रुपे मिलते हैं और दोस्तो ये वो स्मार्टफोन है जो की सबसेरा सेल होते हैं और वेली फोर मनी स्मार्टफोन है तो आपको जो भी smartphone मिलेंगे वो काफी अच्छे price के साथ और feature के साथ देखने को मिलेंगे तो आप इस वीडियो को लाज तक देखती रहे जएगा और मैं आपको बता दू हमें criteria follow करते हैं कोई भी smartphone लेने से पहले 10,000 रुपे में दोस्तों आपको क्या क्या मिलेगा phone में आपको बता देता हूँ 4.1 5G होगा जो display होगी वो कम से कम आपको 6.7 inch की display मिलेगी जो के HD plus होगी 120 हर्ट के साथ डिस्प्ले का refresh rate पे अच्छा होना चाहिए साथ ही में दोस्तों आपको 5000 image की battery मिलना चाहिए 8W का charging मिलना चाहिए और Android 14 पर phone काम करे इतना कुछ आपको मिलेगा phone के अंदर तो आप इस वीडियो को लास्त तक देखते रहेज़ेगा ये वीडियो proper research review के अधर पर बनाई गई है तो चली इस वीडियो को start करते हैं नंबर 5 पर रखते हैं ITEL P55 5G smartphone इसका जो price है वो 10,000 रुपे है इसमें आपको Diamond City 6080 का poster मिलता है इसमें आप gaming अच्छे से कर सकते हो आन्तुदू स्कोर 3,90,000 के आसपास आते हैं इस phone में आपको side finger pin sensor का support मिलता है और इसमें अच्छी बात यह है कि 6GB का RAM मिलता है 128GB का storage मिलता है 10,000 रुपे में और इसमें आप 6GB RAM और बढ़ा सकते है वर्चुली तो आपका phone जो यह वो लेगनी होगा 12GB तक shift हो जाएगा phone में आपको 5000 image की बेटरी मिलती है 8W का fast charging मिलता है बाकी type C का port मिल जाता है display की बात करें तो 6.6 inch की display मिलती है 90Hz के साथ आती है और यहाँ पर आपको 50MP का AI dual camera मिलता है मतलब एक AI camera मिलता है यहाँ पर single camera ही आपको देखने को मिलता है और 8MP का front camera मिलता है बाकी stylish design के साथ आता है और बाकी अच्छा phone है आप ले सकते हैं नंबर 4 पर रखते हैं Lava Blaze 2 5G smartphone तो सबसे पहले मैं आपको बता दू इसमें premium design मिलती है glass bag के साथ आता है फोन प्रोसर की बात करें तो diamond city 6020 का प्रोसर यूज किया गया है तो gaming यहाँ पर अच्छे से कर पाऊगे 4GB का RAM मिलता है LPD 4X RAM का support है बाकी 64GB का storage है 224 में जो Lava है उसने काफ़ अच्छे तरह से काम किया है और 50MP का आपको यहाँ पर camera मिलता है जिससे आप photo video अच्छे से निकाल सकते हो और बाकि इसमें जो processor है वो 6020 का जो है वो आप diamond city 700 से compare कर सकते हो तो gaming अच्छे से हो जाएगी बाकि वेरेंट की बात करें तो 4GB 64GB का जो price है वो 10,000 है 6GB 128GB का जो price है वो 11,000 है और इससे आप sales से purchase करते हो तो 500 से 1000 रुपे का आपको discount मिल जाएगा नमबर 3 पर रखते हैं Redmi 30C 5G smartphone सबसे अच्छी बात यह है किसमें आपको diamond city 6100 का पोसर मिलता है 6mm पर based है, gaming अच्छे से कर सकते हो अच्छी बात यह है किसमें आपको side fingerprint sensor का support मिलता है Android 13 पर यह काम करता है और इसमें आपको 5000 image की बेटरी मिल जाती है अच्छी बात यह है कि दोस्तों यह phone है काफी बढ़िया है इसमें आप gaming अच्छे से कर सकते हो इसमें एक और smartphone आता है Poco M6 जो किसका rebrand है, इस बात का भी जहन रखेगा अगर आप Poco का लेना चाहते हो तो वो भी ले सकते हो वो comprise माता है नमबर टू पर रखते हैं दोस्तों Poco M6 Pro 5G smartphone क्या जबर जास phone है दोस्तों यह काफी अच्छा है इस पेसल लूक के सार आता है और इसका जो, मतलब इसका जो camera module है मुझे काफी बढ़िया लगा premium glass bake के सार आता है सबसे पहले हम यहाँ पर आपको बतादो इसका जो design है, वो काफी बढ़िया है इसमें जो camera module दिया गया है मुझे काफी अच्छा लगा बड़ा camera module के सार आता है बाकी premium glass bake का इस्तमाल किया गया है डिस्प्ले की बात करें तो 6.7 inch का Full HD Plus 90 Hz के सार आता है Snapdragon 4 Gen 2 का processor यूस किया गया है तो इसमें आप gaming बगेरा कर सकते हो और काफी अच्छा processor है 4GB 128GB के सार आता है Android 13 का इस्तमाल किया गया है बाकी IP53 का rating मिल जाता है side fingerprint sensor है 5000 image की battery मिल जाती है 8W का fast charging का support मिलता है 11,000 रुपे का phone है दोस्तों है और इसे आप sales चे purchase करोगे तो 10,000 रुपे पढ़ जाएगा नंबर वन पर रखते हैं Moto G34 5G स्मार्टफोन काफी बड़ी है स्मार्टफोन है Qualcomm Snapdragon 695 के process के सारा आता है मतलब इसमें आप जो gaming यह अच्छे से कर पाऊगे मतलब जो 18,000 के phone होते हैं उनमें आपको यह process देखने को मिलता है बाकी आपको एक कम में मिल रहा है तो यह काफ एच्छी बात है Android 14 आपको मिल जाता है और यहां पर आपको 120 हर्ट का reflect मिल जाता है बाकी HD Plus है तो इस बात का धियान रखेगा तो डिस्पले में को एवरेज लगा है यहां पर ठीक है साइट फिंगर पी इंसेंसर का support मिल जाता है दस हजार में दोस्तों आपको 4GB करें मिलता है 128GB का storage मिलता है 8GB 128GB वाला उसको भी आप जेक आउट कर सकते हैं तो दोस्तों यह हमारे लीस्टे के कुछ टॉप स्मार्टफोन थे अगर आप जिस ब्रेंड पर ट्रस्ट करते हो और आपको जो भी अच्छा लगा हो स्पेसिफिकेशन वाइज वो ले सकते हो बाकि नंबर वन स्मार्टफोन मुझे बहुत अच्छा लगा है तो आप यह ले सकते हो बाकि Poco M6 Pro भी काफी अच्छा है कमेंट करके बताएए आपको वीडियो के से लगए वीडियो चकने पर लाइक कीजिएगा जादा जादा शेयर कीजिएगा जय हिन जय भरत बंदे मातन दोस्तों